माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वर्ष 2020 में एक याचिकाकर्ता की सुनवाई करते हुए यह फैसला दिया गया, रिजर्वेशन चाहे वर्टिकल हो या फिर हॉरिजेंटल, अगर मेरिटोरियस कैंडिडेट है तो वो ओपन सीट को ले सकता है। Horizontal reservation में जैसा कि आपको ज्ञात होगा, फ्रीडम फाइटर, फिजिकली हैंडीकैप्ड, इसके अलावा आपके एक्स सर्विसमैन, इसके अलावा महिला रिजर्वेशन, ये सब कुछ Horizontal reservation में आता है। यानी कि बिहार की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में जो Horizontal reservation महिलाओं के बारे में जिक्र किया गया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि जो ओपन सीट होती है वो सबके लिए ओपन होता है, जिस पर मेरिटोरियस कैंडिडेट को भी सिलेक्शन देना होगा, चाहे वह किसी भी प्रकार का आरक्षण ले रहा हो या फिर ले रही हो। ठीक है, महिलाओं के लिए बात किया गया है, किसी भी प्रकार का वो आरक्षण ले रही हो, चाहे Horizontal ही क्यों नहीं, अगर ओपन सीट पर फाइट करने के लिए उसकी मेरिट है तो वो ओपन सीट को ऑक्यूपाई करेगी, ना कि फीमेल की। इससे इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि महिलाएँ अगर मेल के बराबर मेरिट लेकर के आती हैं तो वो मेल की सीट को लेंगी, अपने सीट जो 50% उनका आरक्षण है उस सीट को छोड़ते हुए वो मेल की सीट को ले लेंगी। इन सबका प्रभाव ये पड़ने जा रहा है कि बिहार में जो 50% रिजर्वेशन है महिलाओं के लिए, वो 50% तो कंफर्म है कि महिला से ही भरी जाएगी, बाकी के जो पुरुष के सीट हैं उस पर भी महिलाएं आ सकती हैं। अगर इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को डिटेल में समझना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जरूर देख लीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट ने किन पॉइंट्स के आधार पर यह फैसला दिया था और सुप्रीम कोर्ट के इस judgement के आधार पर बिहार राज्य सरकार जो सिक्स्थ फेज की भर्ती हुई थी उसमें भी इस प्रकार का overlappealing कर चुकी है और अब जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है उसमें भी overlappealing होगा ही होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई भी नहीं है। अब overlappealing कराने के लिए दो तीन चीजें राज्य सरकार को करनी पड़ेगी। देखिए, इन्होंने क्या किया था बीपीएससी ने कि मेल का अलग परीक्षा लिया, फीमेल का अलग परीक्षा लिया। जाहिर सी बात है जब overlappealing होगा तो एक मेरिट बननी होगी। अब एक मेरिट बनाने के लिए दोनों के पेपर का लेवल एक होना चाहिए। चूंकि पेपर का लेवल अलग था इस वजह से यहां पर नॉर्मलाइजेशन करना होगा, और अगर नॉर्मलाइजेशन होता है तो जाहिर सी बात है जिसका पेपर टफ होगा उसके कुछ नंबर बढ़ सकते हैं और जिसका पेपर आसान होगा उसके कुछ नंबर घट सकते हैं। अब जितने भी शिफ्ट में परीक्षा हुई है वो लिंग के आधार पर हुआ है। जैसे पुरुषों का एक साथ एक शिफ्ट में परीक्षा हुआ और महिलाओं का एक साथ एक शिफ्ट में परीक्षा हुआ, तो यहां पर केवल दो ही शिफ्ट में परीक्षा हुई है। तो उस कंडीशन में आप देखेंगे कि पुरुषों का जो पेपर का लेवल था वो थोड़ा सा टफ था महिलाओं की तुलना में। ऐसा नहीं था कि महिलाओं का बिल्कुल ही आसान था, लेकिन उनकी तुलना में पुरुषों का थोड़ा सा टफ माना जाएगा। तो इस कंडीशन में पुरुषों के कुछ नंबर बढ़ सकते हैं और महिलाओं के कुछ नंबर घट सकते हैं। तो overlappealing तभी हो पाएगा जब नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, ठीक है। और चूंकि एक मेरिट बननी है, क्योंकि एक मेरिट बनेगा तभी तो यहां पर overlappealing हो पाएगी, और एक मेरिट बनाने के लिए नॉर्मलाइजेशन करना ही होगा, ठीक है। यहां तक सभी बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। अब हम लोग एक बार बात करते हैं कि जो 50% सीट रिजर्व है महिलाओं के लिए, उसके बाद से पुरुषों के कितने प्रतिशत सीट को वो ऑक्यूपाई कर सकती हैं और अन्य राज्य की महिलाओं के लिए सीट कितनी है और अन्य राज्य की महिलाओं का SAFE CUT OFF क्या होगा और पुरुषों का अन्य राज्य की पुरुष अभ्यर्थियों का SAFE CUT OFF क्या होगा, इसके बारे में मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने जा रहे हैं। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अब एक बार मैथमेटिकली हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है वो किस प्रकार से आंकड़ों पर उभर करके सामने आएगा। ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए कि टोटल वैकेंसी, यहां पर टीएस का मतलब टोटल सीट की आप बात कर लीजिए, टोटल वैकेंसी की बात कर लीजिए, मान लीजिए कि 10 है, 50% रिजर्वेशन बिहार की शिक्षक भर्ती में है, तो 10 का 50% यानी 5 सीटें किसके लिए रिजर्व हो गई, फीमेल सीट के लिए। अब मैंने यहां पर तीन प्रकार के कंडीशंस का डिस्कस किया है। तीन प्रकार के कंडीशन कैसे, जैसे कि मान लीजिए कि यहां पर 50% रिजर्वेशन महिलाओं के लिए है लिंग के आधार पर, तो बाकी के जो 50% सीटें बची वो ओपन मानी जाएगी, क्योंकि पुरुषों के लिए रिजर्वेशन नहीं है, पुरुषों के लिए रिजर्वेशन नहीं है, इसलिए वो 50% सीटें ओपन मानी जाएगी। ओपन माने जाने के वजह से जो ओपन सीट है उस पर महिलाएं भी जा सकती हैं और पुरुष भी जा सकती हैं। यहां तक क्लियर हो गया। अब यहां पर देख लीजिए, सबसे पहले ओपन सीट की मेरिट डिसाइड होता है। यहां पर अगर हम लोग ओपन सीट देखें तो 10 में से 5 जो रिजर्व है महिलाओं के लिए अगर घटा दें तो 5 सीटें बचती हैं। तो यहां से ऊपर से 5, यहां पर देखिए नंबरिंग जो मैंने किया है 1 2 3 4 5 15 तक, ये मेरिट को दिखा रहा है, यानी कि मेल फीमेल, पहले नंबर पर मेल है, दूसरे पर मेल है, तीसरे पर मेल है, चौथे पर मेल है, पांचवें पर मेल है, उसके बाद से फीमेल, इस प्रकार से इनका मेरिट डिसाइड हुआ है, उसके आधार पर यह है। अब मैं पहला कंडीशन ये मान करके चल रहा हूं कि जो ओपन सीट है उस पर कोई भी फीमेल सेलेक्ट नहीं हो रही है, यानी 5 सीटों पर कोई भी फीमेल सेलेक्ट नहीं हो रही है, केवल और केवल मेल सेलेक्ट हो रही है, मेल सेलेक्ट हो रहा है। तो मेल सेलेक्ट होने के बाद से जो ओपन सीटें हैं वो भर चुकी हैं। अब बाकी के जो 50% सीटें यानी जो फीमेल वाली हैं उसमें देखिए किसका किसका चयन होगा। एक तो इनका चयन हो जाएगा, दूसरा इनका चयन हो जाएगा, ये मेल का चयन नहीं होगा, इसके बाद से इनका चयन हो जाएगा, इस मेल का चयन नहीं होगा, इसका चयन हो जाएगा। देखिए कितने हो गए, 1 2 3 और ये 4, और फिर ये वाली फीमेल का चयन हो जाएगा 5। अब यहां पर देखिए 5 सीटें किसके लिए हो गई, फीमेल के लिए हो गई, यानी कि 50% यहां किसका हुआ, फीमेल का, और 50% किसका हुआ यहां पर, मेल का हुआ। ठीक है, ये पहले कंडीशन में जब ओपन सीट में कोई भी महिला नहीं आ रही है, लेकिन ये चीजें प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मैं सिर्फ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या-क्या कंडीशन बनेगी। दूसरा कंडीशन देखिए, मैं ये मान करके चल रहा हूं कि जो ओपन सीटें हैं उसमें मेल और फीमेल दोनों सेलेक्ट होकर के आ रही हैं, यानी कुछ मेल हो सकते हैं कुछ फीमेल हो सकते हैं। उस कंडीशन में क्या होगा कि देखिए ओपन की जो सीटें हैं यानी 5 सीटें जो हैं वो तो मेल फीमेल कोई भी रह सकता है, और बाकी की जो 5 सीटें वो सिर्फ और सिर्फ फीमेल के लिए रिजर्व हैं। तो यहां पर देखिए 5 सीट जो ओपन था इस पे तो मेल और फीमेल जो आ चुके हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे मेरिट में। बाकी 5 जो फीमेल के लिए उसमें पहला फीमेल ये माना जाएगा, ये मेल है सिलेक्शन नहीं होगा, ये फीमेल दूसरा हो जाएगा, ये मेल है सिलेक्शन नहीं होगा, ये फीमेल तीसरा हो गया, ये इसका नहीं होगा, इसका नहीं होगा, ये चौथा हो गया, और इसका नहीं होगा, ये पांचवा हो गया। तो अब टोटल फीमेल देखिए इसमें कितने चयन हो रहे हैं, 1 2 3, ये तो ओपन में चले गए, इसके बाद से 4 5 6 7 और ये 8। तो यहां पर फीमेल की संख्या कितनी हो रही है, 8 हो रही है।
और मेल की संख्या कितनी चयन हो रही है, देखिए एक मेल ये, एक मेल ये, दो ही केवल मेल चयन हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेल का सीट कितना बन रहा है, दो बन रहा है। तो यहाँ पर फीमेल का रिजर्वेशन कितना हो जाएगा, रिजर्वेशन तो 50 परसेंट ही है, लेकिन चूंकि ये ओपन सीट में फाइट किए थे तो यहाँ पर सीट कितनी ले ली फीमेल, 80 प्रतिशत फीमेल सीट ले रही है और मेल कितनी प्रतिशत ले रहे हैं, बीस प्रतिशत ले रहे हैं, क्योंकि आठ दस टोटल सीट का जो आठ है फीमेल का सीट है वो अस्सी प्रतिशत को रिप्रेजेंट करेगा। और यहाँ पर कितने प्रतिशत सीट को ले रहे थे, मेल फिफ्टी परसेंट और फीमेल फिफ्टी परसेंट, जब ओपन में कोई भी फीमेल सेलेक्ट नहीं हो रही थी। इसके बाद से तीसरा कंडीशन ये होता है कि मान लीजिए ओपन की जो पांच सीटें हैं इस पे केवल और केवल फीमेल सेलेक्ट होकर के आती हैं, उस कंडीशन में क्या होगा, ये तो चूंकि ओपन सीट है इसमें मेल फीमेल दोनों फाइट कर सकते थे, लेकिन इसमें मेल का चयन नहीं हुआ, उस कंडीशन में बाकी की जो पांच सीटें बची हैं उस पर सिर्फ और सिर्फ फीमेल का चयन होगा, यानी ये मेल खत्म, ये मेल खत्म, इसका चयन होगा, इसका चयन होगा, ये मेल खत्म, ये खत्म, ये खत्म, इनका चयन। देखिए अभी तक टोटल तीन फीमेल चयनित हो चुकी हैं। उसके बाद से देखिए ये फीमेल है, इनका चयन हो जाएगा, और ये फीमेल है, इनका चयन हो जाएगा, टोटल पांच फीमेल हो गई। ये पांच फीमेल कैसी हैं, जो कि रिजर्व वाली हैं, और पहले वाली जो ओपन सीट थी उसमें मेल का चयन नहीं हुआ, केवल फीमेल का चयन हुआ, तो टोटल यहां पर फीमेल कितने हो जा रहे हैं, टोटल फीमेल हो जा रहे हैं दस और मेल कितने हो जा रहे हैं, जीरो, यानी कि फीमेल का जो प्रतिशत होगा चयन का यहां पर हंड्रेड परसेंट फीमेल का हो जाएगा। यानी कि मैं आपको तीन कंडीशन से यह समझाने की कोशिश कर रहा था कि कोई भी कंडीशन बने, कोई भी कंडीशन बने, महिलाओं का फिफ्टी परसेंट तो रहेगा ही रहेगा, इसके ऊपर जितना चला जाए वो फिक्स नहीं है, क्योंकि ओपन सीट पर फीमेल और मेल दोनों फाइट कर सकते हैं, तो मेल का 50 परसेंट तो रिजर्व है ही है, बाकी अगर फीमेल जो है ओपन सीट यानी मेल के सीट पर फाइट करती हैं तो उनका जो पूरा रिजर्वेशन 50 परसेंट है उससे भी ऊपर फीमेल का चयन हो सकता है अगर वो मेरिटोरियस होती हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का ये मतलब हुआ। अब मैं समझता हूं कि मैथमेटिकल कैलकुलेशन के माध्यम से आप सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को समझ पा रहे होंगे। आइए दोस्तों अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि OVERLAPPING महिलाओं का होगा कैसे। जैसे कि मान लीजिए कि एसटी कैटेगरी की कोई महिला है, एसटी कैटेगरी की महिला है जिसके लिए टोटल सीट जो है तीन सौ उनचास है सामान्य विषय के लिए, तीन विषय के लिए भर्ती है प्राथमिक में सामान्य, उर्दू और बांग्ला। एसटी कैटेगरी की कोई महिला है, फीमेल है, तो अगर मान लीजिए कि एसटी कैटेगरी का जो मेल है, देखिए एसटी, ओबीसी, एससी, ये तीन कैटेगरी जो होती है जिनको जाति के आधार पर आरक्षण का लाभ दिया जाता है, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी जाति में ही जा सकती हैं। कहने का मतलब कि एसटी कैटेगरी की महिला का सीट आ, मतलब मेरिट अगर ओबीसी के महिला के बराबर है तो वो ओबीसी में नहीं जाएगी। ओबीसी का फिक्स है कि ओबीसी का ही कैटेगरी उसमें चयनित होगा, एससी का फिक्स है कि एससी का ही कैटेगरी का चयन उसमें होगा, एसटी का फिक्स है कि एसटी का ही उसमें चयन होगा। लेकिन महिला अगर एसटी की है तो मेल का यानी पुरुष का एसटी कैटेगरी में वो जा सकती है। महिला अगर ओबीसी की है तो ओबीसी के मेल कैटेगरी में जा सकती है, महिला अगर एससी कैटेगरी की है तो एससी कैटेगरी के मेल सीट पर वो जा सकती है। तो इस प्रकार से OVERLAPPING होगा, यानी कि देखिए, सबसे पहले जो टोटल सीट है, मान लीजिए अस्सी हज़ार, एग्जैक्ट की अगर मैं बात करूँ तो उन्यासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस। तो पहले ऐसा नहीं होगा कि महिलाओं का सीधे यहाँ पर फिफ्टी परसेंट निकाल करके चालीस हज़ार दे दिया गया, ऐसा नहीं होता है। रिजर्वेशन की पॉलिसी ये कहती है कि सबसे पहले जो जातिगत आरक्षण है कि सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी का वो अलग किया जाएगा, इसके बाद से एससी का वो अलग किया जाएगा, एसटी का वो अलग किया जाएगा, मतलब परसेंटेज वाइज पहले कैटेगरी के आधार पर सीटों को अलग कर दिया जाता है और उस कैटेगरी में से फिर महिलाओं का 50 परसेंट रिजर्वेशन निकाला जाता है। जैसे मान लीजिए कि ये अस्सी हज़ार सीटें हैं, अस्सी हज़ार सीटें हैं, इसमें ईडब्ल्यूएस का मान लीजिए दस प्रतिशत आरक्षण है, तो दस प्रतिशत आरक्षण कहने का मतलब कि आठ हज़ार सीटें बची। यहाँ पर मैं एग्जैक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, एग्जैक्ट सीट जो है उन्यासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस है। मैं यहाँ पर आपको मोटा मोटी एक राउंड फिगर करके बता रहा हूँ ताकि कैलकुलेशन आपको आसानी से समझ में आए। ईडब्ल्यूएस की सीटें मान लीजिए कितनी हो गई, ईडब्ल्यूएस की सीटें आपकी हो गई आठ हज़ार। तो पहले ये दस प्रतिशत इसका निकाल दिया जाएगा अस्सी हज़ार का। अब इस आठ हज़ार में फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन देकर के महिलाओं का चार हज़ार होगा। अब चूंकि यहाँ पर तीन प्रकार की सीटें हैं, सामान्य, उर्दू और बांग्ला, इस वजह से इसमें अलग अलग फिर डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, उसके विषय के आधार पर कितनी रिक्तियां हैं उसके आधार पर। तो यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि एसटी कैटेगरी की कोई महिला है तो ऐसा नहीं है कि वो ओबीसी में चली जाएगी, एससी में चली जाएगी अगर उसका मेरिट ओबीसी और एससी के बराबर होगा, नहीं, वो सिर्फ अपनी कैटेगरी में फाइट कर सकती है और अपनी कैटेगरी के मेल के सीट को ले सकती है। और अगर उसका मेरिट अनरिजर्व के महिला के बराबर हो जाएगा तो फिर ये अपने सीट को छोड़ करके, अपने सीट को छोड़ करके वो महिला के अनरिजर्व में चली जाएगी। यानी कि अगर इसका मेरिट ज़्यादा हुआ इस कैटेगरी से एस एस टी कैटेगरी की महिला का, तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि क्या इसका मेरिट मेल के एस टी कैटेगरी के बराबर है या फिर उससे ज़्यादा है। अगर उसके बराबर हुआ तो वो मेल के एसटी कैटेगरी में चली जाएगी, और अगर उससे भी उसका ज़्यादा मेरिट हुआ और उसका मेरिट अनरिजर्व की फीमेल कैंडिडेट के सीट को लेने के बराबर हो गया तो वो आ, मेल वाले सीट को भी छोड़ करके ये अनरिजर्व के फीमेल में चली जाएगी। और अगर इसका मेरिट अनरिजर्व के मेल के बराबर हुआ, मतलब उससे भी ज़्यादा हुआ, तो फिर ये यहाँ से भी हट करके ये सीधे अनरिजर्व के मेल सीट पर चली जाएगी। इस प्रकार से रिजर्वेशन का लाभ दिया जाएगा, हॉरिजेंटल हो या फिर वर्टिकल, माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आधार पर। लेकिन आपको यह भी समझना होगा कि ये जो मैं आपको बता रहा हूं एससी एसटी ओबीसी वाला कि अनरिजर्व में वो चली जाएगी, वो बिहार के बाहर के राज्यों की महिलाओं पर लागू नहीं होगा, क्योंकि बिहार के बाहर की जितनी भी महिलाएं हैं वो सभी ओपन कैटेगरी में ही केवल फाइट कर सकती हैं, क्योंकि जितनी भी कैटेगरी होती है ओबीसी एससी एसटी, उनको आरक्षण जो दिया जाता है वो डोमिसाइल के बेस पर दिया जाता है। चूंकि आप बिहार की निवासी नहीं है, उस कंडीशन में ये वाला नियम आप पर लागू नहीं होगा। बिहार की जितनी महिलाएं हैं वो सभी, बिहार की जितनी भी महिलाएं होंगी कैटेगरी वाली, वो सभी अपनी कैटेगरी में तो फाइट करेंगे ही करेंगी, साथ ही साथ अगर उनका मेरिट अनरिजर्व के फीमेल के बराबर हुआ या फिर अनरिजर्व के मेल के बराबर हुआ तो वो अपनी सीट को छोड़ करके अनरिजर्व के फीमेल और मेल पर भी जा सकती हैं। यहां तक क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं कि अदर स्टेट की जो फीमेल होंगी उनके लिए कितनी सीटें हैं। तो देखिए यहां पर अनारक्षित महिला करके सीट लिखा गया है। यहां पर सामान्य विषय की अगर हम लोग बात करें तो यहां पर इनके लिए सीटें हैं तेरह ठीक है। अगर उर्दू भाषा के लिए आप अप्लाई करते हैं तो पच्चीस सत्तर, मतलब कि दो हज़ार पाँच सौ सत्तर, और बांग्ला भाषा के लिए आप अप्लाई किए हुए हैं फीमेल के लिए तो पैंतीस सीटें आपके लिए रहेंगी अनरिजर्व। अदर स्टेट की जितनी भी महिलाएँ हैं वो केवल इन्हीं सीट पर फाइट कर सकती हैं। इसके अलावा अगर इनका मेरिट अनारक्षित मेल के बराबर हो जाता है तो वो इस सीट पर भी फाइट करेंगी। मतलब कि महिला जो होगी उनके लिए तो इतना फिक्स है कि इतना सीट होगा ही होगा, बाकी अगर उनका मेरिट ज़्यादा होता है तो वो इस सीट पर भी फाइट कर पाएंगी। उम्मीद करता हूं कि आप समझ पा रहे होंगे, ये सब कुछ OVERLAPPING से हो रहा है, ठीक है। Horizontal reservation होने के बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर महिला मेल के सीट पर जा सकती है, यानी कि महिला के लिए इतना सीट तो रिजर्व है ही है, साथ ही साथ ये जो मेल का सीट है अनारक्षित वाला, उस पर भी महिलाएं जा सकती हैं। अब इसको लेकर के कंफ्यूज मत होइएगा कि ये सीट सिर्फ अदर स्टेट की महिलाओं के लिए नहीं, ये सिर्फ अदर स्टेट की महिलाओं के लिए नहीं है, अदर स्टेट की, अदर स्टेट की महिलाएं इस पे फाइट करेंगी। इसके अलावा बिहार राज्य की अनरिजर्व कैटेगरी, यानी जो जनरल कैटेगरी की महिलाएं होती हैं वो भी इसी सीट पर फाइट करेंगी और इस सीट पर फाइट कर सकती हैं अगर उनका मेरिट ज़्यादा हुआ तो। इसके अलावा बिहार राज्य की कैटेगरी का लाभ लेने वाली जितनी भी महिलाएं होंगी, OBC, SC, ST, freedom fighter, ex serviceman, जितनी भी इस प्रकार की उनको क्षैतिज आरक्षण वाला प्रोसीजर होगा और कैटेगरी वाला जो वर्टिकल रिजर्वेशन वाला प्रोसीजर होगा, उन सबका अगर मेरिट ज़्यादा होता है तो बिहार की महिलाएं जो कैटेगरी से संबंधित है वो भी इस सीट पर दावा कर सकती हैं, साथ ही साथ इस सीट पर भी दावा कर सकती हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि ये जो सीट होगी इसमें कौन-कौन फाइट करेगा, ध्यान से समझिए। इसमें फाइट करेगा अदर स्टेट की महिला, बिहार की अनरिजर्व की आ, महिला, बिहार की मेरिटोरियस कैटेगरी वाली महिला, सब कोई इसी पे फाइट करेगा महिला वाली। और ये सिर्फ महिला के लिए सीट है। इसके अलावा महिला का अगर अनरिजर्व मेल के कट ऑफ के बराबर नंबर आता है तो वो अपनी सीट को छोड़ करके इस सीट पर आ जाएंगी, यानी कि ये जो सीट है ये मेल के लिए है, लेकिन चूंकि उनका मेरिट ज़्यादा है तो वो इस सीट पर आ सकती हैं। यानी कि अब मैं समझता हूं कि अब आपके सभी डाउट क्लियर हो चुके होंगे। अब एक बार बात कर लेते हैं कि मेल के लिए कितनी सीट है अन्य राज्य के अभ्यर्थियों के लिए। तो मेल के लिए सिर्फ और सिर्फ तेरह हजार तीन सौ संतानवे सीटें हैं। और ये आप ये नहीं कह सकते कि ये केवल मेल के लिए नहीं, इसमें फीमेल का भी है, जो मेरिटोरियस फीमेल होंगी वो इसी सीट पर फाइट करेंगी। इसके अलावा अदर स्टेट के जितने भी मेल कैंडिडेट होंगे इसी सीट पर फाइट करेंगे। बिहार के अनरिजर्व कैटेगरी के जितने भी मेल कैंडिडेट हैं इसी सीट पर फाइट करेंगे। बिहार के कैटेगरी वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं, बिहार के कैटेगरी वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं जो कि मेरिटोरियस होंगे, OVERLAPPING के माध्यम से इसी सीट पर फाइट करेंगे। इसके अलावा बिहार की कैटेगरी वाली महिलाएं जो कि अनरिजर्व की कैटेगरी के बराबर मेरिट आएगा वो भी इसी सीट पर फाइट करेंगी। यानी तेरह हजार तीन सौ संतानवे में जनरल तो है ही है, अदर स्टेट का पूरा, अदर स्टेट के पूरे कैंडिडेट, बिहार के जनरल कैंडिडेट, बिहार की कैटेगरी वाले मेल कैंडिडेट जो मेरिटोरियस होंगे, बिहार की महिलाएं जो मेरिटोरियस होंगी, वो सब कुछ इसी सीट पर फाइट करने वाले हैं।
दोस्तों, इसके पहले जो मैंने कट ऑफ का वीडियो बनाया था उसका डेडिकेटेड लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी के डेटा को मैं यूज करूंगा, क्योंकि अगर वो सभी चीजें मैं यहां पर समझाने लगूं तो बहुत ज्यादा लंबा वीडियो जाने वाला है, ठीक है। तो आप, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप देख जरूर लीजिएगा, तभी आपको पूरे आंकड़े समझ में आएंगे, ठीक है। वहां पर उन्हीं आंकड़ों का मैं प्रयोग करने जा रहा हूं, ठीक है। देखिए, हमने जो आपके द्वारा पोल कराया गया था उसमें आपने जो डेटा दिया है, आपने जो पोल किया है, उसके हिसाब से ये था कि छाछठ या फिर उससे ऊपर नंबर पाने वाले मेल कैंडिडेट की संख्या 20 प्रतिशत हो जाती है और फीमेल कैंडिडेट की संख्या 12 प्रतिशत हो जाती है। मैं जानता हूं कि आपके मन में कंफ्यूजन हो सकता है कि ये सभी आंकड़े कहां से आए हैं, तो आप उस वीडियो को देखेंगे तभी आप पूरा खेल समझ पाएंगे, ठीक है। यहां पर मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो मेल की सीटें हैं अनारक्षित वाली, मेल की सीटें हैं जो अनारक्षित वाली तेरह हजार समथिंग, उसका मेरिट अब कितना जा सकता है overlapping के बाद से, ठीक है। चलिए देखिए, 7,812 मेल कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनका मार्क्स छाछठ या फिर इससे ज़्यादा आ रहा है। मैं मार्क्स की बात कर रहा हूं, प्रतिशत की बात नहीं कर रहा। जितन जिनके भी प्राइमरी लेवल के BPSC TRE की परीक्षा में छाछठ या फिर उससे ज़्यादा आ रहा है मेल कैंडिडेट, उनकी संख्या बन रही है 7,812। और ऐसी महिलाएं जिनका छाछठ या फिर उससे ज़्यादा नंबर आ रहा है उनकी संख्या बन रही है 7030। अब चूंकि ये मेरिटोरियस कैंडिडेट हैं, ये चूंकि मेरिटोरियस कैंडिडेट हैं और इसलिए इनका सिलेक्शन अपनी महिला वाली सीट को छोड़ करके इनका सिलेक्शन जो होगा वो छाछठ नंबर वाले मेल के अनरिजर्व सीट पर हो जाएगा overlapping के माध्यम से। तो यहां पर 7812 इनकी सीट को देखिए और 7000 इनकी सीट को देखिए, टोटल अगर आप जोड़ देंगे तो इनकी सीट बन जाती है चौदह हजार आठ सौ बयालीस। कितना? चौदह हजार आठ सौ बयालीस। देखिए यहां पर जो सामान्य विषय के लिए हम लोग बात कर रहे हैं, यहां पर सीट थी तेरह हजार तीन सौ संतानवे और इस सीट पर छाछठ या फिर छाछठ प्लस अभ्यर्थियों की संख्या कितनी आ रही है, वो आ रही है चौदह हजार आठ सौ बयालीस। चौदह हजार आठ सौ बयालीस में मेल भी है और फीमेल भी है। फीमेल कैसी, जो कि मेरिटोरियस होंगी और छाछठ या फिर इससे ज़्यादा उनके नंबर आ रहे होंगे। अब यहाँ पर टोटल 14,822 अभ्यर्थी हो रहे हैं, लेकिन टोटल सीट जो है अनारक्षित मेल के लिए वो सिर्फ और सिर्फ तेरह हजार तीन सौ संतानवे है, ठीक है। यानी कि लगभग लगभग यहाँ पर से 14 से 1500 बच्चे और कम होंगे तभी ये सीट केवल भर पाएगी। यानी कि जो छाछठ यहाँ पर मेरिट है वो सड़सठ सड़सठ अड़सठ चली जाएगी, मान करके चलिए सड़सठ कम से कम, सड़सठ कम से कम इस वाली कैटेगरी का मेल जो मेल अनारक्षित है उसका कट ऑफ चला जाएगा सड़सठ। क्यों सड़सठ मैं बता रहा हूं, क्योंकि तेरह हजार तीन सौ संतानवे ही सीट है और छाछठ या फिर इससे ऊपर नंबर पाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या मेल और फीमेल को मिलाकर के चौदह हजार आठ सौ बयालीस है। लगभग चौदह सौ पंद्रह सौ बच्चे यहाँ पर जो बच रहे हैं, यहाँ पर जो बच्चे बच रहे हैं, जाहिर सी बात है ये मेरिट जो हमने छाछठ पे कैलकुलेट किया है इसको थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ेगा, तभी तो यहाँ पर तेरह हजार समथिंग बच्चे आएंगे।
तो उस कंडीशन में आप देखेंगे छाछठ से थोड़ा सा बढ़ाएँगे तो या तो सड़सठ या तो अड़सठ, तो सड़सठ आप मिनिमम मान करके चलिए कि ये वाले जो अनारक्षित मेल की आ, का जो कट ऑफ होगा वो सड़सठ मिनिमम हो सकता है। देखिए यहाँ पर जो आपके द्वारा आंकड़ा बताया गया है, सिर्फ मैं उसी के आधार पर मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके आपको चीज़ों को बता रहा हूँ। बाकी सोशल मीडिया साइट्स पर आपको 50-55 के बीच भी मेरिट बताया जा रहा है। अगर वहाँ पर जो उनके आंकड़े कैलकुलेशन करने का आधार है उसके आधार पर वो हो सकता है, लेकिन जो भी डेटा आपने मुझे बताया पोलिंग के माध्यम से उसके आधार पर मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो जो मेल का जो यहाँ पर मेल अनरिजर्व कैटेगरी का जो कट ऑफ हो सकता है वो सड़सठ जा सकता है, पूरी तरीके से मैंने मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके आपको दिखाया। अब बात करते हैं कि जो फीमेल है अनारक्षित वाली, जो कि अदर स्टेट वाली हैं, उनका कितना कट ऑफ जा सकता है। यहां पर मैं फिर से बता दूं कि ये जो सड़सठ मेल का जा रहा है, ये जितने भी अन्य राज्य के अभ्यर्थी हैं वो इसी मेरिट पर, इसी कट ऑफ पर फाइट करेंगे, ठीक है। ये मिनिमम मैं बता रहा हूं, मिनिमम, ठीक है। अब आपके मन में जानने की जिज्ञासा ये होगी कि तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे जो मेल की अनरिजर्व की सीटें हैं, इसमें कितनी सीट महिलाएं ले सकती हैं। तो चूंकि मैंने आपको बताया कि छाछठ या फिर उससे प्लस जो महिलाओं की संख्या है वो कितनी है, सात हज़ार तीस है। तो सबसे पहले इनका चयन इस सीट पर होगा। तो तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे में से देखिए, तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे में से मैं घटा देता हूँ सात हज़ार तीस, तो जो आंकड़ा आता है छः हज़ार तीन सौ सड़सठ। छः हज़ार तीन सौ सड़सठ जो सीटें बचेंगी वो अनरिजर्व के लिए मेल के लिए बचेंगी, और यही वो सीट होगा छः हज़ार तीन सौ सड़सठ जिस पर बिहार के बाहर के जितने भी मेल कैंडिडेट हैं वो फाइट करने वाले हैं, बिहार के अनरिजर्व मेल फाइट करने वाले हैं, बिहार के मेल कैटेगरी वाले मेरिटोरियस फाइट करने वाले हैं। अब बात करते हैं कि फीमेल के लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है। देखिए ये जो छाछठ या फिर इससे ज़्यादा फीमेल की संख्या थी ये तो मेल में चली गई, तो ये तो यहाँ से पूरे खत्म हो चुके हैं। इसके बाद ये वाला जो स्लॉट था इकसठ से पैंसठ, इसमें जो सीटें हैं पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ हैं, ठीक है। और इसके ऊपर, और चूंकि फीमेल के अनरिजर्व के लिए जो सीटें हैं वो तेरह हज़ार समथिंग है, तेरह हज़ार समथिंग है, तो यानी अभी भी कुछ सीटें बची हुई हैं। तो अब हम लोग अगले स्लॉट में जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ है, तो इन दोनों को अगर हम लोग जोड़ दें, इसका तो चयन मेल वाले में हो चुका है तो इसको तो अब कंसीडर करना ही नहीं है। ये वाली जो महिलाएं हैं, ये वाली जो महिला हैं, इनकी संख्या को अगर हम लोग जोड़ते हैं तो देखिए मैं जोड़ता हूँ पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ और प्लस पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ, इसको जब जोड़ते हैं तो इनकी संख्या आ जाती है ग्यारह हज़ार सात सौ अट्ठारह। कितनी? ग्यारह हज़ार सात सौ अट्ठारह, यानी मिनिमम छप्पन नंबर तक, मिनिमम छप्पन नंबर तक ग्यारह हज़ार सात सौ अट्ठारह महिलाएं हैं। और महिलाओं के लिए टोटल सीट कितनी है अनारक्षित में, वो है आपका तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस। कितना? तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस। तो अब हमें घटाना होगा तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस में से जो अभी तक महिलाएं सेलेक्ट हो चुकी हैं छप्पन नंबर तक, उनकी संख्या आ रही है ग्यारह हज़ार सात सौ अट्ठारह। तो अभी भी हमारे पास सत्रह सौ सत्रह, सत्रह सौ सत्रह सीटें इसमें से बचती हैं जिस पर सिर्फ महिला फाइट कर सकती है, सिर्फ महिला फाइट करेगी, ठीक है।
देखिए, इस वाली महिला का तो इसमें सिलेक्शन हो गया, इस वाली महिला को हमने ऐड कर लिया, इस वाली हम लोग हम लोग महिला को ऐड कर लिया और छप्पन मेरिट तक पहुँच चुके हैं कम से कम। इसके बाद भी हमारे पास कितनी सीटें बची हैं? सत्रह सौ सत्रह सीटें बच रही हैं, सत्रह सौ सत्रह सीटें। जाहिर सी बात है ये इस वाले स्लॉट में की महिलाओं से ऑक्यूपाई होगा। इस वाले स्लॉट में देखेंगे पच्चीस प्रतिशत महिलाएं यहाँ पर सेलेक्ट हो रही थी, तो अगर हम लोग यहाँ पर निकाल दें अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे का पच्चीस परसेंट, तो इनकी संख्या आ जाती है चौदह हज़ार छः सौ सैंतालीस। इतनी महिलाएं होंगी जो कि इक्यावन से लेकर के पचपन के बीच में नंबर पाई होंगी। मैं जान रहा हूं कि ये सभी आंकड़े आपको नहीं समझ में आ रहे होंगे जब तक आप उस वीडियो को नहीं देखेंगे जो कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है पिछले मेरिट वाला, तब तक आपको ये सभी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। अब जो सत्रह सौ सत्रह सीटें बची हैं वो जाहिर सी बात है इसी चौदह सौ, चौदह हज़ार छः सौ सैंतालीस में से शुरुआती सत्रह सौ बच्चों को निकाल लिया जाएगा, यानी जो टॉप के सत्रह सौ बच्चे होंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए इक्यावन से पचपन तक का मेरिट है, यानी कि इनका जो मेरिट जाएगा देखिए पचपन चौवन के आसपास इनका जा सकता है, चौवन पचपन के बीच में इनका मेरिट जा सकता है, ठीक है। तो महिलाओं के लिए जो SAFE SCORE होगा वो चौवन प्लस हो सकता है, चौवन या फिर चौवन प्लस हो सकता है। और पुरुषों के लिए हम लोगों ने कितना देखा, सड़सठ या फिर इससे प्लस। आप कहेंगे कि इतना ज़्यादा गैप दोनों के बीच में रहेगा क्या? बिल्कुल रह सकता है, क्योंकि महिलाएं जो हैं अपनी सीट तो उनके लिए फिक्स है ही है, वो पुरुषों के सीट पर भी जा रही हैं, इस वजह से दोनों में आपको भारी गैप देखने को मिल सकता है, ठीक है। दोस्तों अभी तक के वीडियो से आप समझ चुके होंगे कि जो FEMALE होंगी उनका SAFE SCORE जो होगा वो चौवन नंबर या फिर चौवन प्लस नंबर हो सकता है, और मेल के लिए हमने कितना देखा कि सड़सठ या फिर सड़सठ प्लस नंबर हो सकता है। लेकिन ये अभी पूरी तरीके से फिक्स नहीं है, इसके पर भी कई फैक्टर्स डिपेंड करते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए प्राइमरी से अपर प्राइमरी में प्रमोशन कब पाते हैं, जब आप अपर प्राइमरी के सभी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। यहां पर भी यही नियम लागू होता है, जब आपका overlapping होगा तो overlapping करके जिस भी कैटेगरी में आप जा रहे हैं उस कैटेगरी के सभी क्राइटेरिया को आपको फुलफिल करना होगा। चूंकि ये अनरिजर्व मेल की सीट है और अनरिजर्व के लिए जितनी भी क्राइटेरिया है वो सब कुछ आपको फुलफिल करना होगा। जैसे कि यहां पर सिर्फ उन्हीं महिलाओं का ट्रांसफर हो पाएगा मेल की सीट पर जो कि नब्बे नंबर सीटेट में पाई होंगी, ठीक है। इसके अलावा ऐसी महिलाएं जो कि कैटेगरी से बिलोंग करती हैं और बिहार की महिलाएं भी चूंकि इसमें शामिल हैं इस मेरिट वाले में, अब ऐसी महिलाएं जो कि एज में रिलैक्सेशन ली होंगी और चूंकि जनरल के लिए एज अलग है तो एज में अगर रिलैक्सेशन लेकर के वो अगर इस सीट पर जाना चाहेंगी तो नहीं जा पाएंगी, क्योंकि जनरल का सभी क्राइटेरिया यहाँ पर फुलफिल करना होगा। कहने का मतलब कि यहाँ पर एज भी जनरल का काउंट होगा और जो सीटेट का मार्क्स है वो भी जनरल का काउंट होगा। तो जो भी सीटेट के मार्क्स वाले होंगे और जो भी एज होगा जनरल के हिसाब से वही केवल यहाँ पर मूव हो पाएंगे। यहाँ पर जो हमने कैलकुलेशन किया वो ये मान करके चला था कि हंड्रेड परसेंट बच्चे यहाँ पर एज को भी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, साथ ही साथ जो सीटेट में उनका मार्क्स है वो भी नब्बे नंबर है। अब मान लीजिए कोई एक महिला जिनका सीटेट में नब्बे नंबर नहीं है, लेकिन नब्बे नंबर नहीं है लेकिन वो इस मेरिट में आ रही हैं तो ज़ाहिर सी बात है उनका यहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं होगा। जब ट्रांसफ़र नहीं होगा तो मेल की सीटें बचेंगी और मेल की सीटें बचेंगी तो ये सड़सठ से नीचे जाएगा और चूँकि ये सड़सठ से नीचे जा रहा है तो ये वाला चौवन से ऊपर चला जाएगा। तो ये सभी चीज़ों को आप समझिएगा, आप ये मत कह दीजिएगा कि सड़सठ एकदम फिक्स हो गया, चौवन एकदम फिक्स हो गया। ये ऊपर भी जा सकता है, ये नीचे भी आ सकता है। ये पूरी तरीके से डिपेंड करेगा कि कितनी महिलाएँ ट्रांसफ़र हो रही हैं। अब चूँकि हमारे पास ये आंकड़ा नहीं है कि बयासी से लेकर के नवासी के बीच में कितनी महिलाएँ हैं सीटेड मार्क्स में, ये आंकड़ा नहीं है कि कितनी महिलाएँ ऐसी हैं जो कि ओवर एज हो चुकी हैं जनरल के हिसाब से और एज रिलैक्सेशन लेकर के वो कैटेगरी में इस नंबर तक पहुँची हुई हैं। तो ये जब तक आंकड़ा क्लियर नहीं होगा तब तक ये वाला पूरी तरीके से क्लियर नहीं हो सकता। इस आंकड़े तक हम लोग ये मान करके पहुँचे हैं कि जो भी यहाँ पर कैटेगरी वाली मतलब महिला आई हुई है, चाहे कैटेगरी वाली या फिर जनरल महिला, वो सब कुछ जनरल के क्राइटेरिया को फुलफिल कर रही है तभी वो इस सीट पर जा सकती है। अगर सब सभी सभी क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रही है तब वो इस सीट पर नहीं जाएगी और नहीं जाएगी तो जाहिर सी बात है मेल का कट ऑफ सड़सठ से नीचे आएगा और फीमेल का कट ऑफ चौवन से ऊपर चला जाएगा। तो ये सभी चीज़ें को आपको कंसीडर करना होगा। इसके अलावा मान लीजिए कि जो फीमेल है उनका, उनके लिए जो सीटेट में मार्क्स रखा गया है वो बयासी नंबर रखा गया है। अब जो चूंकि जो पिछला बिहार वाला सिक्स फ़ेज़ का भर्ती था उसमें बयासी नंबर पाने वाले अन्य राज्य की महिलाओं को भी शामिल कराया गया था। तो इस बार भी यही नियम होगा, इस बार भी यही नियम होगा कि बयासी चाहे आप अन्य राज्य की महिला हैं या फिर बिहार की महिला हैं, अनरिजर्व महिला अभ्यर्थियों के लिए बयासी नंबर रखा गया था। तो जो अनरिजर्व की महिला वाली सीट है तेरह हज़ार चार सौ समथिंग, तो यहाँ से उसका ट्रांसफर भले मेल वाले पर ना हो लेकिन वहां पर फीमेल वाले पर उनका ट्रांसफर हो सकता है। ये सभी चीज़ें आपको कंसीडर करना होगा। तो यहाँ पर जो मैंने कट ऑफ आपको बताया था कि फीमेल के लिए चौवन और मेल के लिए सड़सठ, ये अभी बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा कि कितने बच्चे ट्रांसफर हो रहे हैं या फिर ओवरलैप कर रहे हैं, और ओवरलैपिंग के लिए सभी क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। तो ये चौवन से ऊपर भी जा सकता है और ये सड़सठ से थोड़ा नीचे भी आ सकता है। तो इन सभी चीज़ों को आपको विशेष तौर पर ध्यान देना होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट अब जाकर के क्लियर हुए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।